Hello friends, welcome to my channel Truth Of Share Market. So discuss कर लेते हैं स्टॉक्स फॉर 11 मार्च 2024। देखो, जिस तरह से आप इंडेक्स बैंक निफ्टी निफ्टी में डेली ट्रेड कर रहे हैं, उसी तरह से आप स्टॉक्स को भी सेलेक्ट कर सकते हैं कि हाँ दो तीन स्टॉक सेलेक्ट कर लिए एंड उनमें हम ट्रेड करें। बेसिकली होता क्या है कि, अ, इंडेक्स को मैनेज जब किया जाता है तो कुछ स्टॉक्स को उठाया जाता है, कुछ को गिराया जाता है ना। So ultimately stock specified movement दिख जाएगा, बट हाँ इंडेक्स स्पेसिफाइड मूवमेंट नहीं दिखेगा। एंड ये नहीं कि एक दिन नहीं दिखेगा। वी-, अगर मंथ की बात करें, 20 ट्रेडिंग सेशन की बात करें तो 8 9 10 दिन ऐसा होता है जब बिल्कुल मूवमेंट नहीं दिखेगा। एंड कुछ दिन ऐसे होंगे जहाँ पर आपको अच्छा खासा मूवमेंट दिखेगा, उस दिन, अ, स्टॉक्स में भी दिखेगा। तो स्टॉक्स में रेगुलरली आपको मूवमेंट दिखेगा, बट हाँ इंडेक्स में हो सकता है 10 दिन मूवमेंट नहीं दिखे, 10 दिन दिखे, है ना। तो आज की भी बात करें, अगर आप, अ, बैंक निफ्टी निफ्टी ऑप्शन में, अ, ट्रेड करते हैं तो आज आपने देखा होगा कि डिके ही हुआ होगा, हाँ। बट यहाँ अगर देखें तो टाटा मोटर ने हमें सेकंड target दिया, रिलायंस ने सेकंड target दिया, एक्सिस, इन्फी, एसबीआई की बात करूँ तो इन्होंने फर्स्ट target दिया। And Adani and HDFC में हमारा एसएल भी हिट हुआ है ना। ऐसा नहीं है कि हम हमेशा बस यही कहेंगे कि हाँ सब कुछ सही है, है ना। एसएल भी हिट हुआ है, बट एसएल जो रहता है वो रिस्क टू रिवॉर्ड रहता है, 1 का रिस्क और 2 का बेनिफिट है ना। तो अगर एक का आपका एसएल हिट हो रहा है और बाकी में आपके target हो रहे हैं, देखो फर्स्ट target का मतलब 2 टाइम्स एंड सेकंड target का मतलब ऑलमोस्ट 4 टाइम्स होता है, ठीक है। तो इसमें मैं समझ के चलिए कि हाँ यार कभी एसएल 2 में एसएल और 4 में target, यानी अगर 2 की बात करूँ टाटा और रिलायंस उसमें सेकंड target हिट हुआ, तो यहाँ पर आप धीरे धीरे ग्रो कर सकते हैं। यहाँ डीके वगैरह ये चीज़ें आपको सोचने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, है ना। चलो अब स्टार्ट करते हैं। First of all this video is only for education purpose. यहाँ मेरा Telegram link and WhatsApp number given है, सो प्लीज़ ज्वाइन कर लें। स्टार्ट करते हैं विद HDFC bank. अब देखो HDFC bank की बात करूँ तो HDFC bank ने दिन भर एक छोटी सी रेंज में ही पूरा दिन मूवमेंट दिया, ठीक है। गया ऊपर बट वापस आ गया, है ना। एंड, uh, उसके बाद दिन भर इसी रेंज में इसने पूरा मूवमेंट दिया है। कल के लिए स्पेशली क्या है कि यार 1447 ये अगर टूटता है तो आप एंटर कर सकते हैं for the target of 1457 and 1470। And, uh, 1441 ये अगर नीचे टूटता है तो 1434 एंड देन 1426 ये आपके target रहेंगे। एसएल की बात कर लेते हैं तो एसएल आपका 1444 का रहेगा फॉर बाइंग साइड। एंड अगर सेलिंग की बात करें तो सेलिंग के लिए भी आपका एसएल 1444 का रहेगा। तो, अ, 3 पॉइंट का एसएल है ऑलमोस्ट, है ना। एंड, अ, target आपके अराउंड 10 पॉइंट एंड, अ, कहीं पर आपका 8 टू 9 पॉइंट हो गया ना। सो छोटे से एसएल है, रेंज में है, देखते हैं ये रेंज को कब तोड़ता है। अच्छा, मंडे का हॉलीडे, सॉरी कल हॉलीडे है तो डायरेक्टली मंडे में मार्केट ओपन होगा। तो आज का जो एफ आई एस डेटा है दैट इज़ इम्पोर्टेंट कि वो किस टाइप से पोजीशन बिल्ड करके गए।
तीन दिन के हिसाब से वो डिके की प्लानिंग करके गए या फिर वो एक बड़े मूवमेंट की प्लानिंग करके गए। चलो अब लेवल वाइज देख लेते हैं। एक्सिस बैंक, एक्सिस बैंक की बात करूँ तो देखो सेवन्थ यहाँ, यहाँ कहीं क्लोज हुआ था, ये आपकी रेंज कल गिवन थी, जैसे ये टूटा उसके बाद देखो यहाँ तक आपको काफ़ी अच्छा मूवमेंट मिला, फर्स्ट target ऑलमोस्ट हिट हुआ आपका एंड उसके बाद थोड़ा बाउंस किया, नीचे भी आया, सेकंड target हिट नहीं हुआ क्योंकि सेकंड target हमारा यही था। कल के लिए स्पेसिफाई क्या है तो 1112 ये अगर टूटता है तो फिर वापस ये बाउंस करने की कोशिश करेगा और ये इस टाइप से कुछ डब्लू पैटर्न बना के यहाँ तक जाने की कोशिश करेगा। कहाँ तक? 1122.5। देन अगर ये भी टूटता है तो फिर अपर रेंज को ऑल्सो कोशिश करेगा कि टच करें, तो 1130 तक का हमारा सेकंड target रहेगा। यहाँ अगर हम बात करें एसएल की, एसएल आपका रहेगा 1110 का, ठीक है, छोटा सा एसएल है, ज़्यादा बड़ा नहीं, अगर हिट भी हो जाता है दो पॉइंट में कुछ नहीं जाता है ना, बट हाँ target मिलते हैं तो काफ़ी अच्छा है। नहीं एक बार एसएल हिट हुआ और तीन बार आपको target मिल गए, ये सॉरी तीन बार एसएल हिट हुआ एक बार target मिल गया तब भी बेनिफिट में रहोगे, ठीक है। चलो 1107.5 अगर ये नीचे टूटता है जो आज का लो था तो फिर ये वन सेकेंड कोशिश करेगा 1099.5 एंड देन 1091 यहाँ तक जाने की। यहाँ पर एसएल थोड़ा सा बड़ा रहे, बड़ा रहेगा 1111 का, ठीक है, ऑलमोस्ट आपका एसएल रहेगा साढ़े तीन पॉइंट का, ठीक है। So that's about Axis bank. Next अगर हम बात कर लेते हैं, so that is our Reliance. Reliance में क्या चल रहा है? रिलायंस ने तो आज uh, आपको पता है काफ़ी ऊपर से सेकंड target के बाद भी ये काफ़ी नीचे गया है ना। तो अभी क्या है, देखो ये ऐसे ऊपर गया था, यहाँ नीचे आया था, फिर ऊपर गया था, फिर नीचे आया, ठीक है। अगर आपको देखने को मिल रहा है तो ये एम पैटर्न का ब्रेकडाउन है। तो अगर ये सक्सेसफुल है, यानी ये अगर ये लेवल रेजिस्टेंस बन गया तो नो डाउट नीचे जाएगा, बट वापस अगर इसके ऊपर जाके सर्वाइव करता है, कौन सा लेवल 2961, अगर इसके ऊपर जाके सर्वाइव करता है तो 2972 एंड 2981 यहाँ तक के target आपको मिलेंगे। 2957 का आपका एसएल भी रहेगा। चलो अब सेलिंग कब करनी है तो 2950.5 ये अगर टूटता है तो 2938 एंड देन 2926 ये आपके target रहेंगे। यहाँ पर अगर मैं एसएल की बात करूँ तो 2956 का आपका एसएल रहेगा इन रिलायंस। नेक्स्ट बात कर लेते हैं, so that is our Infosys. Infosys में क्या हुआ, Infosys सेवन्थ यहाँ, यहाँ पर ये क्लोज हुआ था एंड ये रेंज थी हमारी कि इसके नीचे सेल करेंगे, यहाँ बाय करेंगे तो डायरेक्टली ये फर्स्ट target अचीव हुआ। एंड अब मैंने एक और चीज़ आपको बता रखी कि जब वापस रेंज में जाएगा, ठीक है, किसी भी डायरेक्शन में, लाइक इस नीचे जाके ब्रेकडाउन देके वापस रेंज में जाएगा तो अपर लेवल को जरूर टच करने की कोशिश करेगा। तो अपर लेवल फिर टच हुआ बट हाँ, मैं ये काउंट नहीं करके चल रहा कि हाँ ये आपने किया होगा, बट हाँ आपको करना चाहिए। जैसे ऊपर से नीचे आ रहा है, वापस इस रेंज में आया तो फिर नीचे वाले लेवल टच करेगा, है ना। इसमें में क्योंकि ये सारे लेवल ऐसा नहीं है कोई सा भी लेवल छोटा मोटा नहीं है, सारे लेवल काफ़ी important buying and selling zone है। तो यहाँ पर जब भी ब्रेकआउट होगा या फेक ब्रेकआउट होगा तो ये रूल्स को फॉलो करेंगे, कितना 80% चांस, कभी-कभी नहीं भी करेंगे, मार्केट है ना। चलो अब लेवल की बात कर लेते हैं। Infosys में sixteen twenty two, sorry sixteen twenty point five, अगर ये टूटता है तो thirty two and then forty one point five तक के target आपको देखने को मिलेंगे। एंड अगर 13.5 नीचे टूटता है तो फिर आपको 5.5 एंड 1595 तक के target देखने को मिलेंगे। एसएल की बात करूँ तो एसएल बाइंग साइड में आपका रहेगा 1617 का और सेलिंग साइड में आपका रहेगा 1618 का, ठीक है। So that's your hard SL for Infosys. Next बात कर लेते हैं, so that is S B I. S B I काफ़ी दिनों से बुलिश मूवमेंट में, ठीक है। ये ट्रेंड लाइन जरूर ड्रॉ कर लेना, ठीक है। अगर यहाँ होल्ड करता है तो नो डाउट बाइंग आएगी, बट अगर ये ब्रेकडाउन होता है तो फिर काफ़ी अच्छा सेलिंग प्रेशर भी जनरेट होगा, ठीक है। चलो अब लेवल की बात कर लेते हैं। अ, अच्छा, अपर ट्रेंड लाइन भी ड्रॉ करके रखना ताकि आपको याद रहे कहाँ बुक करना है हमें, ना। अच्छा, जब ट्रेंड लाइन बुक करनी है तो क्लोजिंग पॉइंट्स को लिया कीजिए, ना कि हाई को, ठीक है। क्लोजिंग पॉइंट को लिया कीजिए ताकि target क्लोजिंग तक जाता है, हाई तक जाए नहीं जाए वो अलग चीज़ होती है। तो 88.5 अगर टूटता है तो 92 एंड 97 तक के target हमें देखने को मिल सकते हैं। एंड यहाँ पर हमारा जो एसएल रहेगा दैट इज़ 87.5, ठीक है। सो एक पॉइंट का एसएल लेके चलेंगे। 85 अगर टूटता है नीचे तो 81 एंड 76, ठीक है, ये आपके target रहेंगे। एंड यहाँ पर हमारा एसएल रहेगा 86.5, ठीक है, डेढ़ पॉइंट का। अच्छा, कभी-कभी ये भी आ, सुनने में आता है कि यार मेरा एसएल लेके वापस चलते कोई, इसके ऊपर हम बुलिश हैं, इसके नीचे हम बेरिश हैं। हमारा दिमाग अगर क्लियर रहे कि हाँ यार इसके ऊपर बुलिश है, इसके नीचे बेरिश है, ऊपर गया तो हमने एंटर किया, वापस इस रेंज में आ गया तो हमें एग्जिट करना है, ठीक है। वंस अगेन ऊपर जाएगा, क्योंकि छोटे से लॉस में निकला होगा कोई दिक्कत नहीं, बड़े लॉस अगर आप यहाँ तक रुके हो तो फिर आपको दिक्कत होगी। अब एक पॉइंट के लॉस में निकल गए, वापस ऊपर गया, फिर वापस एंटर कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि इसके ऊपर बुलिश है, इसके नीचे बेरिश है। तो ज़बरदस्ती की ट्रेड से अच्छा है, ज़बरदस्ती के बड़े एसएल लेने से अच्छा है हम छोटे से एसएल पे निकल जाएँ एंड वापस मौका मिले तो फिर हम री एंटर कर सकें, ठीक है। क्योंकि आपका एक target 10 पॉइंट के होते हैं नॉर्मली, या फिर आ, जो भी रिस्क टू रिवॉर्ड रेशो रहता है वन रेशो टू से ज़्यादा ही रहता है और वन रेशो थ्री तक भी होता है, फोर तक भी होता है, ठीक है। तो एक target हिट हो गया, चार बार एसएल ले सकते हो यार, है ना। चलो अब बात कर लेते हैं एसएल की। अच्छा, 86.5। सो अब ये ट्रेंड लाइन जरूर ड्रॉ कर लेना। एक तो क्लोजिंग बेसिस पे, क्लोजिंग बेसिस कहाँ से आएगा, तो यहाँ पर जो कैंडल वाला साइन है उसकी जगह आप लाइन चार्ट लगा लेना, तो वहाँ से क्लोजिंग क्लोजिंग मिल जाएंगे, ठीक है। और एक हाई लो पॉइंट्स को भी मैच कर लीजिएगा।
चलो अब नेक्स्ट बात कर लेते हैं। So that is our TataMotors. TataMotors ने क्या किया, तो टाटा मोटर्स यहाँ से स्टार्ट हुआ, एग्जैक्टली इसके जो लेवल आपको गिवन थे, ये लेवल गिवन थे, ये रेंज थी, तो इसके ऊपर ही क्लोजिंग दी। एंड जब क्लोजिंग दी तो फिर एस एल तो हमें पता ही था, उसके बाद तो ये काफ़ी ऊपर तक गया। तो चलो अब कल के लिए क्या इंपॉर्टेंट है, 47 अगर टूटता है तो फिर आपको 57.5 एंड देन 65.6 ये target देखने को मिल सकते हैं। अगर यहाँ पर हम बाय कर रहे हैं तो थोड़ा सा एस एल का ध्यान रखना है, सो दैट इज़ 42। एंड अगर 35 नीचे टूटता है तो फिर आपको 25.5 एंड देन 15.5 तक के लेवल देखने को मिलेंगे। यहाँ पर एस एल हमारा 40 का रहेगा। एस एल बड़े हैं नो डाउट, क्योंकि रेंज भी बड़ी है, बट हाँ यहाँ पर आप कैंडल का ध्यान रखना कि यार कोई भी कैंडल ब्रेकआउट देती है उसका लो हम सॉफ्ट एसएल लेके चल सकते हैं, और ब्रेकडाउन देती है तो उसका हाई हम सॉफ्ट एसएल लेके चल सकते हैं, ठीक है। इस ये बड़े एसएल को हटा के हम छोटे एसएल ले सकते हैं। आज 15 मिनट की कैंडल होनी चाहिए। अगर 15 मिनट में आपको कुछ इस टाइप की कैंडल मिल रही है तो फिर क्या करना है, तो फिर आपको 5 मिनट पे शिफ्ट करना है, और अगर वो भी आपको बड़ी मिल रही है तो फिर आपको 3 मिनट, और ये भी बड़ी मिल रही है तो फिर नहीं करना है ना, तो शिफ्ट नहीं करना, फिर वो 5 पॉइंट का एसएल लेके चलना है। आई होप चीज़ें क्लियर होंगी किस वे में करना है, 15, 5 एंड 3, ठीक है। अगर 15 का छोटा मिल रही है एसएल तो फिर ज़बरदस्ती नहीं कि एक दो से यानी कुछ पॉइंट्स के लिए हम 3 मिनट पे शिफ्ट हो, है ना। So, uh, that's about TataMotors। Next बात कर लेते हैं अडानी। अडानी में नो डाउट अडानी नीचे गया, एंड देखो ये जो रूल है हमारा कि यार ऊपर जाएगा तो ऊपर के लेवल टच करेगा, ये तो 1 आवर की कैंडल्स है, बट 15 मिनट्स की कैंडल देखेंगे तो यहाँ पर आया तो ये ऊपर के लेवल टच किए हैं, ठीक है। <coughs> बट इसने ब्रेकडाउन देकर नीचे के लेवल शायद जो गिवन थे वहाँ तक नहीं गया एग्जैक्टली। एंड ऊपर जब गया, अच्छा ये तो 7 तारीख का है ना, ये, ये जब यहाँ गया था तो ये वापस आ गया, लौट के आ गया, क्योंकि 1 आवर की कैंडल से। चलो इसमें तो ऐसे ही हिट हुआ था। अब कल के लिए क्या है, 3245, अगर ये फिर टूटता है तो फिर हम three two seven zero and three three zero five तक के target के लिए प्लान करेंगे। एस एल हमारा 3230 का रहेगा एंड 3215 अगर टूटता है, 14 टूटता है तो 3187 एंड देन 3152, ये आपके target रहेंगे। यहाँ पर भी एस एल आपका 3230 का रहेगा, ठीक है। तो एस एल क्लियर रखना, 3230 ये एस एल रहेगा इसके लिए। एंड, uh, ये तो हार्ड एस एल रहते हैं जो मैं बताता हूँ। सॉफ्ट एस एल अगर आपको मिलता है कैंडल बेस पे तो आप उन्हें यूज़ कर सकते हो। बट हाँ, please like and comment, and अगर पसंद आए तो लाइक एंड कमेंट, नहीं पसंद आए तो भी कुछ कमेंट कर दिया कीजिए ना। जो भी आपका, अ, व्यू है, जो भी आप एडवाइस देना चाहते हैं उन्हें कमेंट में ज़रूर लिखा कीजिए, ठीक है। तो अगर, अ, लाइक अगर किसी ग्रुप में आते हैं, किसी फैमिली में आते हैं, तो कुछ ना कुछ अपना व्यू ज़रूर रखते हैं, तो उसमें मैं आपको कमेंट में अपना व्यू ज़रूर रखना है, है ना। आई होप यहाँ तक चीज़ें क्लियर होंगी। क्लियर हैं तो please like and comment. Thank you.